सो हे गाइस, आपका इनवर्टर बैटरी को चार्ज क्यों नहीं करता, आपकी inverter की बैटरी चार्ज क्यों नहीं हो रही है, तो यही इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। इसका और एक उदाहरण हम जानेंगे। कभी कभी होता है कि आप घर से बाहर जाते हैं कुछ दिन के लिए, तब आप सोचते हैं कि क्यों अननेसेसरी हमारा inverter शुरू रहेगा, तो आप कनेक्शन बंद कर देते हैं। और कुछ हो सकता है कि कभी घर का काम भी चल रहा होता है, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा होता है, कुछ भी होता है, तब भी जो inverter लगा होता है वो आपको हटाना होता है। या फिर आप सोचते हैं कि अननेसेसरी शुरू है तो आप उसको बंद कर देते हैं। तब आप करते ये है कि आप जो कनेक्शन है, जो स्विच है वो ऑफ कर देते हैं, inverter भी ऑफ कर देते हैं, तो ये कनेक्शन आप बंद कर देते हैं। तो यहाँ पे आप बहुत बड़ी गलती करते हैं। तब आपको करना क्या होता है, आपको करना ये होता है कि आपने स्विच तो बंद कर दी है, inverter भी बंद कर दिया है, पर आपको करना यह है कि inverter से जो कनेक्शन आए हैं, जो बैटरी के टर्मिनल को कनेक्ट है, नेगेटिव पॉजिटिव, वो कनेक्शन आपको निकालने हैं। अगर वो कनेक्शन नहीं निकालते आप, और जो कनेक्शन आपने सिर्फ बंद करके रखे हैं, आपने प्लग भी निकाला, आपने स्विच भी बंद कर दी, पर जो कनेक्शन बैटरी से लगे हुए हैं वो स्मॉल अमाउंट में करंट सप्लाई शुरू रहेगा, मतलब बैटरी से वोल्टेज लेता रहेगा। और होगा ये कि आपकी बैटरी जो बारह वोल्ट की है वो बिल्कुल डाउन आ जाएंगी नौ दस पे, और अगर वो नौ दस पे आ गई तो बाद में आप जब भी inverter ऑन भी करेंगे, शुरू भी करेंगे, तब आपकी बैटरी प्रॉपर चार्ज नहीं करेंगी। तब आपको ये लगता है कि आपकी बैटरी प्रॉपर चार्ज नहीं हो रही है, तब आपको ये लगता है कि आपकी बैटरी ख़राब होगी, inverter में कुछ इशू आ सकता है, ये भी आप सोचते हैं, बैटरी में इशू आ गया है आप ये सोचते हैं, और आपको ये लगता है कि बैटरी ख़राब हो गई है, तब आप बोलते हैं कि अभी दूसरी बैटरी ख़रीदा जाए। तब यहाँ पे बहुत बड़ी गलती होती है। तब आपको करना क्या है कि आपको सारे स्विच तो निकालने हैं, पीछे से आउटपुट भी निकाल लेना है, बैटरी कनेक्शन, inverter connection अलग करना है, इस तरीके से आपको रख देना है। फिर आप एक महीना दो महीना भी रखेंगे, उसके बाद भी आप अगर लगाते हैं तो वोल्टेज डाउन नहीं होता है, उसका वोल्टेज उतना ही रहेगा बैटरी का। बैटरी का वोल्टेज बारह के ऊपर में चाहिए, अगर वो कम हो गया और दस तक आ गया तो बैटरी चार्ज नहीं करेगा। तो अगर आप निकाल के रखते हैं, बाद में उसको लगा देते हैं, कनेक्शन जोड़ देते हैं, तो दो महीने के बाद में भी आपका काम चल जाएगा। पर अगर बैटरी डाउन हो जाती है तब आप, आपको करना क्या है, आपको करना ये है कि आपको बैटरी जो है कनेक्शन है वो आपने निकाल दिया, अलग अलग कर दिया, अभी आपको पता चल गया कि बैटरी डाउन है, तो बैटरी आप किसी भी नियरेस्ट स्टोर में चले जाइए, बैटरी स्टोर में, वहाँ पे फुल चार्ज करिए, उनको बोलिए कि फुल चार्ज करके दे, और ऑब्वियसली वो करके भी देंगे। अगर बैटरी का वोल्टेज नौ दस है तो बैटरी फुल चार्ज जब होंगी तब वो बारह के ऊपर चले जाएंगी, मतलब उसका वोल्टेज बारह के ऊपर चला जाएगा और उसकी ग्रेविटी भी बन जाएंगी। उसके बाद जब आप अपने inverter पे कनेक्शन करेंगे तो अब आपका inverter battery प्रॉपरली चार्ज करने लगेगा। तो ये भी एक मतलब फैक्ट है, इससे भी आपकी inverter की बैटरी चार्ज नहीं होती है, और ये भी काफ़ी लोगों को पता नहीं है, तो ये भी आपको करना है और ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है।
तो इस वजह से आपका inverter और आपकी बैटरी प्रॉपरली वर्क करना शुरू करेंगी। अगर आप कहीं बाहर बैटरी चार्जिंग के लिए देते हैं, जैसे आपकी बैटरी inverter की है, तो वहाँ पे मैक्सिमम दो सौ से पाँच सौ रुपये के बीच में चार्जेस आपसे वो ले सकते हैं। तो ये काफ़ी माइनर सा प्रॉब्लम है जो काफ़ी बड़ा इशू बन जाता है और इसके लिए आपको काफ़ी ज़्यादा खर्चा करना पड़ सकता है, सेटअप आपको लेना पड़ सकता है, बैटरी में इन्वेस्ट करना पड़ सकता है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें पे आपको ध्यान रखना है। सो यहाँ पे जो भी बातें हमने आपको बताई है, I hope आप समझ गए होंगे और वीडियो आपको पसंद आया होगा। सो वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह के वीडियो हम हमारे चैनल में लाते रहते हैं। तो, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।